Hello Dosto नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों कल है सात अप्रैल, कल मार्केट के लिए एक प्रकार से बड़ा दिन हो सकता है। क्यों? क्योंकि दोस्तों आरबीआई की कल monetary policy आने वाली है। वो monetary policy कैसी रहेगी ये हम स्टेटस चेक करने वाले हैं, ठीक है। जो सूत्रों से अभी न्यूज़ आ रही है वो हम देखने वाले हैं। Then उसके बाद यहाँ पर ये भी चेक करेंगे कि उसका सीधा असर बैंक निफ्टी पे किस प्रकार से देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो चलिए फटाक से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं यही बोलूँगा, Profit guru channel को आपने फर्स्ट टाइम विजिट किया है डेफिनेटली सब्सक्राइब करके जाए दोस्तों। वीडियो पसंद आ रहा हो वीडियो को एक लाइक जरूर करिए और नीचे डिस्क्रिप्शन में दोस्तों upstox और Angel broking का लिंक दिया है, वहां पर जाइए, फ्री में demat account open करिए, हमारे साथ Nifty bank Nifty stock option में भरपूर ट्रेडिंग करिए। और नीचे डिस्क्रिप्शन में दोस्तों टेलीग्राम का भी लिंक दिया है, उसको भी जाके ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पर आप लोगों को डेली बेसिस पे Nifty bank Nifty stock option के एक एक कॉल वहाँ पर प्रोवाइड किए जाते हैं। तो चलिए सबसे पहले आज हम अपने इंडेक्स को वॉच कर लेते हैं। तो दोस्तों सबसे मेन इंडेक्स जो सबकी नज़र कल इस इंडेक्स पे रहने वाली, जिसका नाम है निफ्टी बैंक, ठीक है। आज निफ्टी बैंक में लगभग 177 पॉइंट की गिरावट के साथ बंद हुआ है, 0.54%, मतलब आधे परसेंट की आज हमें बैंक निफ्टी में गिरावट देखने को मिली है। आरबीएल बैंक में दोस्तों लगभग तीन परसेंट की तेजी, आईडीएफसी फर्स्ट बैंक में दोस्तों लगभग यहाँ पर दो परसेंट की तेजी, फेडरल बैंक एक परसेंट की तेजी, बंधन बैंक, पीएनबी, आप इन सभी बैंकों को दोस्तों कल की डेट में नज़र पे रख सकते हो। खास करके जो बैंक मैं आप लोगों को गिना रहा हूँ, एक दो, ठीक है, ये दो बैंक, एक तीन चार पाँच, एक छः और एक एयू बैंक, ठीक है, एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक। लगभग दोस्तों आप इन सातों बैंकों को कल की डेट में नज़र में रख सकते हो। अगर आप लोगों को इंट्राडे ट्रेडिंग करना पसंद हो तो डेफिनेटली कल इनमें इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हो। क्या मोमेंटम मिलेगा यह हम आप लोगों को टेलीग्राम ग्रुप में ऑलरेडी समझाई देते हैं, तो डेफिनेटली नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, टेलीग्राम ग्रुप तो जरूर ज्वाइन कर लीजिए दोस्तों, ठीक है। हम पोजीशन वहाँ पर आप लोगों को अपडेट कर देंगे। अब अपन चलते हैं, सबसे पहले निफ्टी को भी देख लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप अगर देखेंगे निफ्टी इंडेक्स की अगर मैं बात करता हूँ 0.31% की गिरावट देखने को मिल रही है, वो सॉरी तेज़ी देखने को मिल रही है। चौदह हज़ार छः सौ अस्सी रुपये के लेवल पे मार्केट बंद हुआ है। चार्ट पैटर्न देखेंगे काफ़ी वोलेटाइल देखने को मिल रहा है। मार्केट ओपन होता है चौदह हज़ार सात सौ सैंतीस रुपये पे, हाई लगाता है चौदह हज़ार सात सौ उन्यासी रुपये का और लो लगाता है चौदह हज़ार पाँच सौ तिहत्तर रुपये का। मतलब देखा जाए तो काफ़ी गिरावट भरा माहौल रहा है दोस्तों। सबसे पहले मार्केट ओपन होने के बाद पहले लो लगाता है, then उसके बाद यहाँ पर एक हाई लगता है, फिर एक बार एक सपोर्ट पे आता है, फिर एक बार यहाँ पर हाई के तरफ जाता है। तो मतलब ऐसा एक्सपेक्टेड किया जा रहा है दोस्तों, ये सबसे बड़ा एक अनुमान है, ठीक है।
यह अनुमान ये है कि कल की डेट में मार्केट काफ़ी अच्छा पॉजिटिव रिएक्ट कर सकता है। क्यों? क्योंकि दोस्तों ये जो न्यूज़ आई ना, इस न्यूज़ में बहुत सारी चीज़ें छुपी हुई है, वो चीज़ें मैं आप लोगों को समझाने वाला हूँ एक एक करके, तो ढंग से समझिएगा दोस्तों। वीडियो पसंद आ रहा वीडियो को लाइक जरूर करिएगा दोस्तों, और चैनल पर भी अगर आप नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके जाइएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो मनी कंट्रोल के साइट के ऊपर मैंने आप लोगों को लाया हूँ, ठीक है। ये अपडेशन देख सकते हो 6 मार्च मतलब 12 बजे के समथिंग का है। क्या है? आरबीआई एमपीसी, ठीक है, मतलब आरबीआई के बारे में अपडेटेड है, ठीक है। स्टेटर क्यू ऑन रेट, मतलब दोस्तों स्टेटस क्या है दोस्तों रेट के, क्यू ऑन रेट, मतलब दोस्तों क्यू ऑन रेट का मतलब होता है दोस्तों स्थायी, मतलब यहाँ पर स्टेबल, ना तो रेट बढ़ेगा ना घटेगा, ये सूत्रों से हवाला निकल के आया है, ठीक है। मतलब यहाँ तो ना तो वो ऊपर जाने वाला है ना नीचे जाने वाला है, रेट बीच में ही रहेगा, जो है वो कंटिन्यू रहने वाला है। Stay on continue RBI market need to be in seen on policy normalisation, मतलब आप लोग इसका मतलब समझ गए होंगे कि जो कंटिन्यू है आरबीआई की पॉलिसी वो बेसी की बेसी रहने वाली है, इसमें कुछ भी बदलाव नहीं होने वाला है, ठीक है। नीचे देखते हैं डिटेल्स में कुछ चीज़ें, यहाँ पर आप देखेंगे the monetary policy committee MPC, ठीक है, of the Reserve Bank of India RBI that been its three day huddle on 5 April to decide lending rate and decision on key rate among other be will out of 7 April. मतलब दोस्तों यहाँ पर तीन दिन की एक हडन मीटिंग चल रही है, आप लोगों को पता है, जो 5 अप्रैल से चालू हुई है, 5 अप्रैल 6 अप्रैल करके डेट में 7 अप्रैल में डिस्क्लोज किया जाएगा, ठीक है। तो डिस्क्लोज में क्या क्या रहेगा दोस्तों, लेंडिंग रेट ये भी नॉर्मल रहने वाला है, the deciding in the key rate ये भी नॉर्मल रहने वाला है, और कल की डेट में out on the seven April, मतलब ये कल की डेट में आप लोगों के सामने ये रेट आने वाले हैं। अब देखिए the RBI MPC barely expect and indicators by the central bank in the previous meet, मतलब दोस्तों जो सेंट्रल बैंक की एमपीसी के ऊपर जो प्रीवियस मीट हुई थी, प्रीवियस मीटिंग हुई थी, उसमें ये एक्सपेक्टेड किया गया था कि जो क्यू रेट है, ठीक है, जो स्टेटस है वो पूरी तरीके से स्टेबल रहने वाले हैं। क्यों दोस्तों? क्योंकि देखिए मार्केट में अभी लिक्विडिटी बढ़ी है, ठीक है, मार्केट में लिक्विडिटी बढ़ी है। अगर ये सिस्टम ये सिस्टम RBI policy अगर मान लीजिए रेट घटा देता है तो मार्केट में से लिक्विडिटी घट जाएगी, अगर मान लीजिए रेट बढ़ा भी देता है तो भी मार्केट से लिक्विडिटी घट जाएगी। क्यों दोस्तों? क्योंकि कोरोना वायरस का जो केसेस है दोस्तों मार्केट में डबल से फैलने लगे हैं, ठीक है, बहुत खतरा भी और देखने को मिल रहा है, जिसके कारण यहाँ पर दोस्तों आरबीआई सोच समझ के ही कल फैसला लेने वाली है। ये मैं नहीं बोल रहा हूँ दोस्तों, ये मनी कंट्रोल की साइट के ऊपर रिपोर्ट आई है, उसके अकॉर्डिंग मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। अब देखिए ऑब्वियसली बात है ना दोस्तों, यहाँ पर इकोनॉमी जीडीपी में रिकवरी आई है, अभी रिकवरी आई है, ठीक है, यहाँ पर स्टेबल है, लगभग दो क्वार्टर से यहाँ पर आरबीआई की पॉलिसी के जो रेट है वो स्टेबल है। तो डेफिनेटली दोस्तों हेल्प भी किसको हो रही है दोस्तों, इकोनॉमी को हो रही है, इकोनॉमी डेफिनेटली ग्रोथ भी कर रही है। तो यही देखा जा रहा है कि दोस्तों जो लिक्विडिटी मार्केट में वो ऐसे ही बने रहेगी, जो इकोनॉमी जिस प्रकार से ग्रोथ कर रही है वो इस प्रकार से ग्रोथ करती रहेगी। क्यों? क्योंकि अगर आरबीआई यहाँ पर अगर रेट बढ़ा देती है तो क्या होगा दोस्तों, यहाँ पर जितने भी एक नॉर्मल एक मिडिल क्लास फैमिली है उनको यहाँ पर खतरा बढ़ जाएगा। अगर रेट घटा देती है तो बैंकिंग सेक्टर यहाँ पर डैमेज होते हुए देखने को मिल सकते हैं। मतलब देखा जाए तो दोनों तरफ से यहाँ पर खतरा देखने को मिल रहा है। इससे पहले बैंकों को एक खतरा तो वैसे ही मॉल हो चुका है, क्योंकि 1800 से लगभग दोस्तों 2000 करोड़ का यहाँ पर क्या बैंकों के ऊपर बर्डन आ चुका है। क्यों? क्योंकि ब्याज के ऊपर ब्याज का। अब मान लीजिए जो अगर मैं बात करता हूँ जो आरबीआई ने डिसाइडेड किया था दोस्तों कि पूरे छः महीने यहाँ पर इंस्टॉलमेंट पे मतलब कुछ भी ब्याज नहीं लिया, ठीक है, फिर ब्याज पे ब्याज बैंकों ने मांग की तो वो भी रुकवा दिया, खाली ब्याज ही लेने दिया। तो यहाँ पर क्या हुआ दोस्तों, वो लोन तो यहाँ पर क्या चलेगा दोस्तों, एक डिफ़ॉल्ट में चलेगा, जिसके कारण क्या देखने को मिल रहा है दोस्तों, यहाँ पर बैंकों के ऊपर 1800 से 2000 करोड़ का बर्डन। ये आप लोगों को पता है। अगर यहाँ पर देखिए कस्टमर नहीं दे रहा ब्याज पे ब्याज, तो या तो गवर्नमेंट को देना चाहिए, क्योंकि आप लोगों को ये भी पता है कि दोस्तों बैंकों का जो मेन बिजनेस है वो दोस्तों लोन के ऊपर जो ब्याज की वसूली होती है वही बैंकों का क्या रहता है दोस्तों, ओरिजिनल प्रॉफिट रहता है। उसके अलावा बैंकों के पास दोस्तों कुछ भी अर्निंग सोर्स नहीं होता है। और एफडी पे बैंक खुद अपने जेब से पैसा देती है, गवर्नमेंट थोड़ी देती है। एफडी अगर आप बैंक में करोगे दोस्तों तो आपको गवर्नमेंट पैसा नहीं देगी, आपको कौन देगी, बैंक देगी। अब बैंक आपको कहाँ से पैसा ला के देगी अगर बैंक को पैसा नहीं मिलेगा तो? ये बैंकों के ऊपर ऑलरेडी बर्डन आ चुका है, वो नॉन एनबीएफसी उसमें चले जाएगा, मतलब नॉन परफॉर्मेंस में चले जाएगा वो अमाउंट। तो ये चीज़ें सब देखने लायक है दोस्तों, जिसके कारण यहाँ पर आरबीआई को कल सोच समझ के फैसला लेना पड़ेगा। यहाँ पर भी आप देख सकते हो, यहाँ पर economic growth, inflation, dynamic warrant, यहाँ पर policy support, RBI, COVID nineteen case, rising home, मतलब दोस्तों वही देखा जा रहा है कि जिस प्रकार से मार्केट का मोमेंटम है वो स्टेबल रहने वाला है। कल की डेट में कुछ भी ज़्यादा बड़ा मोमेंट हमें देखने को नहीं मिल सकता है। हाँ, अगर होगा तो थोड़ी सी हमें तेज़ी मार्केट में देखने को ऑलरेडी मिल सकती है। अब दोस्तों बस इतना ही है कि कल आरबीआई के जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट गवर्नर है, वो पूरी तरीके से द, ए, अपने जो इकोनॉमी डाटा है, ठीक है, देन उसके बाद जो ग्रोथनेस देखने को मिल रही है जीडीपी में, उसको बस स्टेबल रखे, उसमें कुछ गड़बड़ी ना करे। अगर वो गड़बड़ी होती है तो स्टॉक मार्केट में भी होगी दोस्तों, एक मिडिल क्लास फैमिली के लिए भी हमें गड़बड़ी होते देखने को मिलेगी। तो ये जो डाटा है ना दोस्तों, इसके अकॉर्डिंग ही कल का डिसीजन आना चाहिए जो हमारे लिए सही रह सकता है। इसके थोड़े से भी ऊपर नीचे अगर होता है तो फिर मार्केट में एक भूचाल आते हुए देखने को जरूर मिलेगा, ठीक है। तो ये अपडेट था दोस्तों मार्केट के रिलेटेड, आरबीआई की पॉलिसीज़ के रिलेटेड। बाकी कल भी हम आप लोगों को अपडेट करेंगे जिस प्रकार से यहाँ पर monetary policy आती है, जैसे ही monetary policy चालू होगी वैसे हम टेलीग्राम में भी अपडेट करते रहेंगे। तो आप डेफिनेटली टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर ही लीजिए दोस्तों, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर आप लोगों को सब चीज़ें अपडेट करते रहेंगे। तो चलिए दोस्तों अब हम इस वीडियो को क्लोज करते हैं। वीडियो को क्लोज करते समय यही बोलेंगे, वीडियो पसंद आता तो दोस्तों प्लीज़ लाइक करिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि हम डेली बेसिस पे इंट्राडे की टिप्स एंड मार्केट अपडेट आते रहते हैं। Thank you.